कि यह ग्राइंडर है जो खराब हो चुका है और हम इसको करेंट देखेंगे यह करेंट पर नहीं चल रहा है देखिए यह कुछ भी नहीं चल रहा है क्या खराब हो गया है इसको हम खोल के देखेंगे देखिए इसमें क्या खराब हो चुका है कुछ भी आप पहले तो इसमें देखिए ये ग्राइंडर में फ्यूज बगारा नहीं होता है यहां पर आप देख पा रहे हैं यह स्वीच है जो रेड कलर का दिखाई देता है यह री सेट का है यहां पर आपको यह री सेट को दबाना है फिर से ओन हो सकता है और इसको यह देखिए यह बहुत जाम हो चुका है हम इसको खौल के देखेंगे यह दो पीन आपको खौल लेना है इस तरह से देखिए यह खौल लेना है खौलने के बाद आप इसको यह देख पा रहे है री सेट का है इसको आपको खौल लेना है खौल लेने के बाद यह दिखिए यह छोटा सा यह आपका जो 2.2 एंप्यार 230 वोल्ट यहां पर लिखा है आप यह खराब होने के बज़े से इसको री सेट बोलते हैं इसको खराब होने के बज़े से आप चेंज कर लेंगे तो आपका ग्राइंडर हो सकता ठीक हो जाए और कभी-कभी यह पानी लगने के बज़े से जाम हो जाता है आप इसको यह प्लास लेके इस तरह से थोड़ा ऐसा कर लेना है देखे यह बहुत जाम हो कि अच्छे तरह पिटिंग हो चुका है अब हम इसको इसमें पिटिंग कर लेंगे इसका पीन अच्छी तरह से आपको लगा लेना है अब हम इसको फिटिंग कर लेंगे कि अच्छेतर जढ हो ही तरह से लेंगे अच्छी कर लेंगे ठीक हुआ कि नहीं अभी हम स्कोर्ट टेस्ट करके देखेंगे प्लोक में दे देंगे देखेंगे बहुत ही आसान तरीके से ये ठीक हो गया आप भी इस तरह से अपने घर में बहुत ही सामान्य काम को आप ये जो पिछे का जो रिशेट यहां पे लिखा रहता है आप इसको ठीक कर लेंगे तो आपका ग्राइंडर बहुत ही आसान तरीके से हो जाएगा आप घर में बहुत छोटा मटा काम हो आप घर में बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजे कर दोटा में बहुत अपको आपको साइक कर दो आपको कर दो